नमस्कार, आइए आज हम ये सुंदर सी बुनाई, बहुत सुंदर है, आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, ladies sweater, जैकेट, baccho ke sweater. और ये मैं क्या, फ़िलहाल आज हम सिर्फ इस बुनाई को समझेंगे। देखिए बुनाई बहुत आसान है, फोर रो repeat pattern है, चार सलाइयों का डिज़ाइन है। तो आप ऐसे मान लीजिए कि ये आपने बॉर्डर बनाया है, उसके बाद आपको एक सिलाई सीधी बुननी है। तो मैं यहाँ पर एक सिलाई सीधी बुनती हूँ। बॉर्डर के बाद हम एक सिलाई सीधी बुनेंगे और एक सिलाई उल्टी बुनेंगे। उसके बाद हम ये डिज़ाइन डालेंगे। डिज़ाइन के लिए हमको चौदह के गुणा से मल्टीपल ऑफ फोर्टीन प्लस वन, चौदह के गुणा से जमा एक फंदे की ज़रूरत है। तो ये उल्टी सिलाई बुनने के बाद हम अपनी बुनाई का काम शुरू करेंगे। ऐसे बॉर्डर के बाद दो सिलाइयाँ बुन लेंगे। अब हमारे पास मल्टीपल ऑफ फोर्टीन प्लस वन, चौदह के गुणा से जमा एक फंदे की ज़रूरत है। फोर रो repeat pattern है, चार सिलाइयों का डिज़ाइन है। डिज़ाइन बहुत आसान है, आप देखेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे। तो यहाँ पर हमारे तैंतालीस, तैंतालीस फंदे हैं। तो देखिए इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन आया है। आप इसको ऐसे मान सकते हैं कि ये यहाँ पर एक दो तीन, तीन हमारी ये जाली की पट्टियाँ गई हैं। रो वन पहली सिलाई, पहला फंदा सीधा बुना। अब हम दो उल्टे फंदों का एक जोड़ा, फिर दो उल्टे फंदों का एक और जोड़ा। तो ये समझिए कि इसमें जितने फंदों का जोड़ा बनाकर हम घटाएंगे उतने ही फंदों को हम बढ़ाएंगे। तो अभी हमने दो फंदे राइट साइड में जोड़ा बनाया है, फिर लेफ्ट साइड में दो फंदों का जोड़ा बनेगा। चौदह फंदों में जब बुनाई दोहराई जाएगी तो देखिए जाली के सीधी तरफ हमने दो फंदे घटा दिए, अब जाली के उल्टी तरफ हम दो फंदे घटाएंगे, टोटल चार फंदे हमारे घटेंगे। अब यहाँ पर हमको चार बार बढ़ाना है। ये हमने अंदर की तरफ yarn front ऊन ली, अंदर की तरफ अगला फंदा सीधा बुना तो एक हमारा फंदा बढ़ गया। फिर से हम ऊन अंदर ले रहे हैं, एक सीधा बुन रहे हैं तो दो फंदे हमारे बढ़े। ऊन अंदर ली, तीन फंदे बढ़ गए। फिर से ऊन अंदर ली, ये हमारे चार बार फंदे हमने बढ़ा लिए, चार जाली पड़ गई, चार हमारे फंदे बढ़ गए। और हम एक सीधा फंदा बुनकर अब यहाँ पर अगले दो फंदों में उल्टे का जोड़ा और फिर से एक बार अगले दो फंदों में दो उल्टे का जोड़ा। यहाँ पर हमारे चौदह फंदों की बुनाई पूरी होती है, फोर्टीन stitches की बुनाई पूरी होती है। यही हमको दोहराना है। अभी फिर से एक फंदा सीधा, दो उल्टे फंदों का जोड़ा, फिर से दो उल्टे फंदों का जोड़ा, एक फंदा सीधा, अब ऊन अंदर की तरफ, एक फंदा सीधा, ऊन अंदर की तरफ, दो बार हो गई अंदर, ये तीसरी बार हो गई अंदर, ये चौथी बार, फोर टाइम्स हमने जाली बना ली। एक फंदा हमारा सीधा हो गया है। अब फिर से हमको दो उल्टे फंदे का जोड़ा एक बार और दो उल्टे फंदे का जोड़ा दूसरी बार, इस तरह से हमने दूसरी बार इस डिज़ाइन को दोहरा लिया। फिर से अब हम तीसरी बार दोहराएंगे। एक फंदा सीधा, दो उल्टे फंदों का जोड़ा, फिर से दो उल्टे फंदों का जोड़ा, ऊन बाहर की तरफ ले गए। अब एक फंदा सीधा, अब ऊन अंदर लाए और एक फंदा सीधा, ऊन अंदर लाए, एक और फंदा सीधा, तीसरी बार ऊन अंदर लाए, एक और फंदा सीधा, फोर्थ टाइम्स ऊन अंदर लाए और एक और फंदा सीधा।
तो समझिए कि जैसे हम ये फंदे घटा रहे हैं, जाली डालकर हम जाली भी बना रहे हैं और फंदे भी बढ़ा रहे हैं।
अब उसके बाद फिर से दो उल्टे का जोड़ा और फिर से एक बार दो उल्टे का जोड़ा, यहाँ तक हमारा दोहराने वाला है। आखिरी जो एक फंदा है इसको हमें सीधा बुनना है। तो इस तरह से ये चौदह चौदह फंदों में हमने बुनाई दोहराई और आखिरी एक फंदा सीधा बुना। रो टू, दूसरी सिलाई बेहद ही आसान है, ये हमको पूरी उल्टी बुननी है। तो ये पूरी सिलाई उल्टी बुनकर फिर मैं आपको मिलती हूँ। जब हम ये दूसरी सिलाई बुन रहे हैं तो ये हमने जो जाली बनाई थी उन आगे की तरफ ले गए थे, उन फंदों को हम इस तरह से आराम से उल्टा बुन लेंगे, कोई परेशानी की बात नहीं है। ये हमारा जाली वाला फंदा है, सिंपल हमने नॉर्मल इनको उल्टा बुना। दूसरी सिलाई उल्टी हमारी पूरी हो गई। अब हम आ गए थर्ड रो पर, तीसरी सिलाई पूरी हमको सीधी बुननी है। सारे फंदों को सीधा बुनकर फिर मैं आपको मिलती हूँ। थर्ड रो तीसरी सिलाई हमारी पूरी हो गई। हम आ गए चौथी सिलाई फोर्थ रो पर। चौथी सिलाई हमारी पूरी उल्टी बुनी जाएगी। तो इस तरह से हमने देखा कि ये कितना सुंदर और आसान डिज़ाइन है। फाउंडेशन के बाद सिर्फ चार सिलाइयों को दोहराते हुए, इन्हीं चार सिलाइयों को दोहराते हुए हम ये सुंदर सा डिज़ाइन बना सकते हैं। आप शॉल में, कार्डिगन में, स्वेटर में कहीं भी यूज़ करें। वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मिलते हैं फिर, तब तक देखते रहिए sarada knitting। आप सभी के प्यार व सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बुनाई अच्छी लग रही है ना? कितना सुंदर ये रंग है और कितनी सुंदर ये बुनाई है।
मिलते हैं फिर। चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।